बेस्ट फोन्स अंडर 15,000 ये एक ऐसा प्राइस रेंज है मतला बजट से उपर और मिड रिन से नीचे और इस प्राइस रेंज में आपको बहुत सारे स्मार्टफोन्स देखने को मिलते हैं और यही रिजन है कि आप इस रेंज में सही स्मार्टफोन सेलेक करने में हमेशा कन् अगर आप गेमिंग करते हो और आपका बजट 15,000 के असपास है तो यू आप डेफिनेटली गॉना लाइक इस स्मार्टफोन्स और हमेशा की तरह इन सारे स्मार्टफोन्स के लिए मैंने कुछ क्राइटेरिया भी सेट कर रखें अब गेमिंग फोन्स की बात हो रही है तो स 3.5 mm headphone jack in each and every smartphone in the list सारे इफोन्स में लेटेस्ट Android 11 का सपोर्ट अटलीस 6GB या तो 8GB RAM and 48MP या उससे उपर मतलब 64MP या 108MP का भी camera setup देखने को मिलेगा जिससे आप 4K वीडियो भी शूट कर पाऊगे and yes सारे इफोन्स में आपको कम से कम 5000 एमेज की बैटरी भी मिलेगी with fast charging तो इस फोन में आपको 6.5 inches की एक Full HD Plus यानि 1080p resolution वाली LCD display मिलेगी with 120Hz refresh rate and Gorilla Glass 3 की production जिसकी brightness maximum 600 nits तक जा सकती है Performance की बाद करनो तो इस फोन के base variant आपको मिलेगी 6GB की RAM with Mediatek Dimensity 800U जो की 7nm की architecture पे based है and ये 5G connectivity को भी support करता है Gaming wise this phone is a champion and अगर आपको याद होगा तो Redmi K20 Pro and OnePlus 7T जैसे phones जिसमें Snapdragon 855 and 855 Plus का प्रोसेसर था वो भी 7nm की architecture पे ही based थे तो मतलब ये वाला phone आपको उस level की performance दे सकता है which is a big thing Camera's की बात करो तो इस phone में 48MP का primary sensor मिलता है with F1.8 aperture, 8MP ultra wide angle and 2MP macro sensor इस phone से आप maximum 4K 30fps तक वीडियो शूट कर पाऊगे and इसमें आपको EIS का support भी मिलेगा जिसकी वज़े से वीडियो बहुत जादे stable हो जाएंगी Selfie Camera की बात करो तो इस phone में आपको 16MP का Selfie Camera मिलता है with F2.1 aperture जिससे आप HDR and Panorama Shots भी ले सकते हो and maximum 1080p 30fps तक वीडियो शूट कर पाऊगे रही बात बैटरी की तो इस phone में आपको 5000mAh की बैटरी मिलती है with 30W fast charging जो कि आपके phone को 25 minutes में ही 50% तक चार्ज कर सकता है दूसरे नंबर पर एक non-Chinese smartphone आता है and yes, this smartphone has some coolest specifications as well Moto G40 Fusion इस phone में आपको 6.8 इंचिस की बड़ी दिस्पले मिलती है with 120Hz का refresh rate and SGA10 का support लिटरली 15,000 के अंदर कुछी ऐसे phones है जिन में इतनी बड़ी दिस्पले मिलती है but the biggest advantage of this smartphone, stock Android जी हाँ, no bloat fares, no extra applications, clean look, timely security updates, timely Android updates, everything अगर आपको stock Android पसंद आता है और आपका budget 15,000 के आसपस है तो you can definitely go for Moto G40 Fusion ये बड़ी अच्छी बात के ही आप परफॉर्मिंस के बात करूंता है, इस phone में आपको मिलता है Snapdragon 732G जो की 8 nanometer के architecture पे based है which comes with Adreno 618 का GPU and UFS 2.1 का storage type 732G is a gaming processor और stock Android के साथ तो gaming और भी smooth हो जाएगी रही बात कैमरास की, तो इस phone में आपको primary sensor मिलता है 64MP का with F1.7 aperture 8MP का ultra wide angle sensor and 2MP depth sensor एक highlight करने वाली बात यहाँ पी ये है कि Moto G40 Fusion के camera से आप 4K 120fps तग record कर सकते हो 4K 120fps literally बहुत सारे flagship phones जो एक लाग धेड़ लाग के भी आते हैं उनमें भी ये वाला feature नहीं दिया हुआ है प्लस इसमें आपको 16MP का selfie camera मिलता है with F2.2 aperture और इससे भी आप 4K वीडियोज शूट कर सकते हो great job Moto बात करें बैटरी की तो तो इस phone में आपको 6000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है with 20W fast charging जो कि अराम से आपका एक दिन निकाल देगी आजकल बहुत सारे smart phones तो अब भी 4000 और 4500 mAh पे ही अटके वे हैं और अगर आप एक moderate user हो ना तो इस phone can also give 2 days battery backup and finally the best phone under 15,000 in my opinion Redmi Note 10 Pro ये phone आपको Amazon और Flipkart पे 16,000 का दिखाई देगा बट आप आप आराम से कोई सा भी discount offer लगा कर इसको 15,000 या उससे नीचे में भी purchase कर सकते हो इस phone में आपको 6.67 इंचिस की एक बड़ी Super AMOLED डिस्पले मिलेगी with 120Hz refresh rate SGA10 का support and इसकी brightness maximum 1200 nits तक जा सकती है and one more thing इस phone के डिस्पले और back दोनों में ही आपको Gorilla Glass 5 की protection देखने को मिलती है plus ये phone IP53 Dust and Splash Protection certified भी है which is really a big advantage performance की बात करूँ तो इस phone में भी आपको Snapdragon 732G का processor मिलता है जो की 8-10-0-meter की architecture पे based है with Adreno 618 का GPU and 6GB RAM but इस phone में आपको latest UFS 2.2 का storage type देखने को मिलता है जो की apps and games को बहुत जल्दी load कर देगा बात करूँ cameras की तो इस phone में आपको 108MP का primary sensor देखने को मिलता है with F1.9 aperture 8MP ultra wide angle sensor and 5MP macro with 2MP depth sensor front की तरप आपको 16MP का selfie camera मिलता है with F2.5 aperture जिससे आप 1080p 30 frames तक video shoot कर सकते हो रहे बात बैटरी की तो इस phone में आपको 500020MH की बैटरी मिलती है with 33W fast charging जो की 30 minutes में ही 60% तक बैटरी को चार्ज कर सकता है तो यह थे 3 best smartphones under 15,000 इन सारे smartphone में से कोई सा भी purchase करना चाहते हो तो description में link दिया हुआ है वहाँ से जाकर purchase करो यार वीडियो पसंद आई तो like, share, subscribe कर देना मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अच्छालाव, पीस ता